A very good afternoon to all of you. Diabetes, which is a disorder in the metabolic function of the body, जिसमें हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक तरीके से फंक्शन नहीं कर पाता है और हमारा फूड ढंग से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। अब क्या रीजंस हो सकते हैं इसके, क्या सिम्टम्स हो सकते हैं और क्या डूज एंड डोंट्स हो सकते हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए, किन प्रिकॉशंस को आप फॉलो कर सकते हैं अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट हैं। इसके बारे में बात करेंगे अपनी एक्सपर्ट Doctor Rashmi Bhatia के साथ। Doctor Rashmi, welcome to the show.
Good afternoon.
Diabetes जो कि एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है जिसमें हमारी बॉडी में जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ढंग से काम नहीं कर पाता है और जो चीज़ें हैं जैसे कि हमारी बॉडी में शुगर का इंटेक कम होना चाहिए, क्योंकि बेसिकली डायबिटीज़ होता है शुगर का एक्सेसिव हमारे शरीर में प्रेजेंट होना। तो इसके क्या रीजंस हो सकते हैं?
हाँ जी। देखिए, डायबिटीज़ के एक रीज़न्स काफ़ी सारे हैं।
जी
एक तो सबसे मेन है हेरिडिटी।
जी।
अगर आपके किसी भी पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को, ब्रदर सिस्टर्स को, चाचा चाची को, मामा मामी या किसी को है, तो आपके मतलब 50% चांसेस है आपको शुगर होने के।
हम्म हम्म हम्म
फिर आजकल लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, जैसे आजकल हम लोगों का बहुत ही लाइफस्टाइल पैटर्न बहुत ही ख़राब है।
जी।
हम बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं या हमारे गैप्स हैं खाने के बीच में, फिर हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं, बैठे रहते हैं, या बहुत ही ज़्यादा है कि कंसनट्रेटेड कार्बोहाइड्रेट्स ले लेते हैं।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म
उसकी वजह से भी हमें शुगर होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी, देखिए जो भी हम खाते हैं उसका जो एंड रिजल्ट है वो शुगर यानी ग्लूकोज ही कन्वर्ट होता है।
जी जी। एग्जैक्टली।
अगर हम फैट भी खाएं, प्रोटीन भी खाएं, कार्बोहाइड्रेट भी खाएं, तो उसका मेटाबॉलिक जो एंड रिजल्ट है वो ग्लूकोज है।
हम्म
अगर हम शुगर लेते हैं, डायरेक्ट शुगर लेते हैं, तो वो तो ऑलरेडी शुगर में है ही, बट जैसे हम दाल चावल खा रहे हैं तो वो भी मेटाबोलाइज होकर शुगर में ही आएगा, क्योंकि
जी, क्योंकि जब वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा तो हमारी बॉडी में एनर्जी फ्लो करेगी।
हाँ, तो क्या होता है जब डायबिटीज़ हो जाती है तो जो ग्लूकोज़ है जो बॉडी में, मतलब जो इंसुलिन की प्रोडक्शन ख़त्म हो जाती है, क्योंकि इंसुलिन हम कहते हैं एक चाबी है ग्लूकोज़ को मतलब सेल्स में भेजने के लिए।
जी जी। हम्म जी
तो डायबिटीज़ में क्या होता है कि इंसुलिन का प्रोडक्शन बंद हो जाता है, तो क्या है कि ग्लूकोज़ क्या होता है सेल में ना जाके ब्लड स्ट्रीम में ही रहती है।
जी। हम्म
इससे क्या होता है कि हमारे ब्लड में ग्लूकोज़ की लेवल यानी शुगर की लेवल बढ़ जाती है, और हम कहने को तो हम बहुत खा रहे हैं बट हम बहुत लेथार्जिक फील कर रहे हैं, बहुत स्वेटिंग आ रही है, बहुत ही या तो भूख लग रही है, क्योंकि हमारे सेल्स को प्रॉपर एनर्जी नहीं मिल रही है।
जी जी। एग्जैक्टली। हाँ हाँ हाँ, क्योंकि एनर्जी जो है वो पूरी तरह से कन्वर्ट नहीं हो पा रही है ग्लूकोज में।
हाँ जी।
ग्लूकोज की फॉर्म में जब कन्वर्ट होता है हमारा खाना तो वो एनर्जी फ्लो होती है हमारी बॉडी में, जो कि डायबिटिक पेशेंट्स में नहीं हो पाता है। तो क्या कर सकते हैं डायबिटिक पेशेंट्स और क्या सिम्टम्स होते हैं इसके, इसके बारे में अपने एक्सपर्ट के साथ बात करेंगे। लेकिन उससे पहले पिंकी हमारे साथ फोन लाइन पर बात करेंगी। जी Pinky.
Hello,
Hello, a very good afternoon Pinky, बताइए।
good afternoon both of you.
Ji good afternoon.
जी, मुझे ना आर्थराइटिस है, सीवियर आर्थराइटिस है, मेरे नी में बहुत पेन रहता है और विटामिन B12।
एज कितनी है आपकी?
जी 49।
49 इयर्स के, इनकी घुटनों में बहुत दर्द रहता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है इन्हें, क्या कर सकती है?
देखिए, इस एज में क्योंकि मेनोपॉजल एज है तो इसमें ये बहुत मतलब ऑर्डिनरी चीज़ है आजकल फीमेल्स को आर्थराइटिस की, क्योंकि उनका कैल्शियम बॉडी में बनना बंद हो जाता है, मतलब जो एब्जॉर्प्शन है।
हम्म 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 हम्म
तो इनको क्या है कि calcium supplement, milk and milk products, sprouts, बेसन की चीज़ें, ये सब लेनी बहुत ज़रूरी है।
जी।
साथ में फिज़िकल एक्टिविटी, क्योंकि लुब्रिकेशन भी बहुत ज़रूरी है, साथ में ही प्रोटीन कैल्शियम सप्लीमेंट लेंगी, किसी अच्छे ऑर्थोपेडिक के पास जाके कैल्शियम सप्लीमेंट लें, साथ में डाइटरी लें और अपना वेट ना बढ़ने दें, क्योंकि आर्थराइटिस पेशेंट का वेट नहीं बढ़ना चाहिए।
ओके। जी जी जी। ओके।
अगर वेट बढ़ जाएगा तो अल्टीमेटली उनका वेट सारे पैरों पे आता है और उससे और उनके जो आर्थराइटिस है बहुत सिवियर हो जाता है।
हम्म। चलिए, वजन को आपको कंट्रोल में करना होगा पिंकी जी। अभी बात करेंगे एक और कॉलर के साथ, लता हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। जी लता।
हेलो।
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 जी लता, हम आपको सुन पा रहे हैं।
हाँ, very good afternoon.
Very good afternoon. बताइए।
मुझे करीब 12-15 साल से शुगर है और मेरी मैरिज के बाद मेरी शुगर बहुत बार लो हो चुकी है, मैरिज के पहले नहीं लो हुई थी।
हम्म। जी।
और अभी मेरे अंदर वीकनेस बहुत है। मेरा 5 साल का लड़का है, उसको कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे बहुत वीकनेस लगती है।
ओके। हाँ।
बस बहुत थोड़ा सा ही काम कर सकती हूँ, ज़्यादा नहीं।
ओके।
और मुझे ये जानना है कि मैं शुगर लेवल मतलब एक ही इसमें चले, लो भी नहीं हो, हाई भी नहीं हो, और कुछ एनर्जेटिक होने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा?
ओके। ओके, शुगर है इन्हें पिछले 12-13 सालों से, इनका बेटा भी है 5 साल का इन्होंने कहा, और थोड़ा सा भी काम करती हैं तो लेथार्जिक फील करने लगती हैं। क्या कर सकती हैं शुगर को कंट्रोल करने के लिए?
देखिए, एक तो इनको क्या है 1600 कैलोरीज डाइट लेनी बहुत ज़रूरी है, जिसमें रफेज, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, टाइम पे खाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म
क्योंकि क्या होता है कि हमारे मॉर्निंग में और मिड मॉर्निंग में शुगर लेवल काफ़ी कम होता है, क्योंकि रात को हम सोते हैं, सुबह हमारा BMR high होता है।
हम्म। जी।
अगर हम कुछ नहीं खा रहे हैं तो हमारा शुगर लो हो जाता है।
हम्म हम्म।
तो एक तो अपनी प्रॉपर शुगर टेस्ट कराएं और साथ में ही 3 महीने का HbA1c कराएं, जिससे पता चल जाएगा कि इनकी बॉडी में 3 महीने की जो शुगर है उसका क्या कंट्रोल था।
जी।
उसके बाद एक प्रॉपर डाइट चार्ट फॉलो करें, जैसे मैंने बताया मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट एंड कम से कम 1600 कैलोरीज डाइट लेनी बहुत ज़रूरी है, और साथ में फिजिकल एक्टिविटी।
हम्म। जी। हम्म।
और अगर फिर भी वीकनेस है तो किसी अच्छे फिजिशियन के पास जाके कोई मल्टीविटामिन ले ले, क्योंकि कई बार क्या होता है कि डायबिटिक वालों को कई विटामिन्स की भी डेफिशिएंसी हो जाती है जिससे उनको वीकनेस होती है।
ओके। जी, इसी के साथ बात करेंगे शालिनी के साथ फोन लाइन पर। जी Shalini.
Hello.
Hello,
Good afternoon.
good afternoon Shalini, बताइए।
जी मैम, मेरी दो क्वेरीज है।
शालिनी, आपकी आवाज हमें प्रॉपर्ली नहीं आ पा रही है, प्लीज अपने सवाल को दोहराइए। अभी भावना हमसे बात करेंगी। जी Bhavna.
Hello ma'am.
Hello,
Good afternoon ma'am.
good afternoon Bhavna, बताइए।
Actually मेरी
मेरी
भावना, आपसे रिक्वेस्ट है अपने टीवी सेट का वॉल्यूम प्लीज स्लो कर दीजिए।
मैम।
बताइए क्या पूछेंगी?
मेरी एज एक्चुअली 16 ईयर है और मेरी काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हेड्स हैं।
जी। ओके।
और मेरी हाइट भी 5 फुट है।
ओके, इनकी हाइट है 5 फुट। वैसे ब्लैक हेड्स के लिए मुझे लगता है स्किन पे ग्लो लाने के लिए जो खाना होता है वो हमें खाना चाहिए। क्या कर सकती हैं अपनी हाइट को बढ़ाने के लिए, साथ साथ अपने चेहरे पर ग्लो लाने के लिए?
देखिए, हाइट को बढ़ाने के लिए तो इनको प्रोटीन सप्लीमेंट ही लेना चाहिए, अच्छी क्वालिटी क्वांटिटी में और क्वालिटी प्रोटीन लेना चाहिए।
हम्म हम्म
जैसे milk and milk products हैं, स्प्राउट्स हैं आपका, और सोयाबीन है।
हम्म हम्म
अगर नॉनवेज खाती है तो एग है, फ़िश है, चिकन है, क्योंकि ये वैसे भी इनके एडोलेसेंट एज है, 18 साल तक इनकी हाइट बढ़ सकती है।
हम्म जी।
और ब्लैक हेड्स के लिए क्या है कि ऑयली चीज़ें ज़्यादा ना खाएँ, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, एलोवेरा है, विद Amla है, उसको ये मतलब ले भी सकती हैं और चेहरे पे लगा भी सकती हैं।
जी। जी। हम्म ओके।
और कोई किसी अच्छे सोप वॉश से यानी या जॉनसन बेबी सोप से अपने फेस को कम से कम 3 से 4 बार दिन में धोएं, उससे इनको ब्लैक नहीं उतना।
ओके, मतलब चेहरा जितना क्लीन रखेंगी उतनी ही ज़्यादा ब्लैक हेड्स की समस्या जो है वो कम हो जाएगी।
हाँ जी।
और अगर और ज़्यादा ब्लैक हेड्स को रिमूव करने की रेमेडीज जानना चाहती हैं तो थर्सडे को दोपहर 12 बजे कॉल फॉर केयर के इस मंच में हमें कॉल कर सकती हैं, ज़रूर आपको सॉल्यूशन बताएंगे। वैसे अगर डायबिटीज़ की और बात की जाए तो क्या सिम्टम्स हो सकते हैं जिससे पता लगाया जाए कि डायबिटीज़ है एक पेशेंट को? क्योंकि हर बार आजकल जो लाइफ है वो कुछ इस तरह की हो गई है कि डॉक्टर्स के पास जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है रोज़ाना या फिर रेगुलरली चेकअप्स के लिए, तो क्या किया जा सकता है ये पता लगाने के लिए?
देखिए, अगर आपको एकदम से जैसे आप नॉर्मल रूटीन है, उसके बाद आपको अचानक से बहुत ज़्यादा थकावट महसूस हो रही है या बहुत फ्रीक्वेंटली आपको भूख लग रही है, साथ में बहुत लेथार्जिक हो रहे हैं, बारी-बारी आपको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ रहा है और आपको बारी-बारी पानी की प्यास है, जैसे पानी पे हर उसके 10 मिनट फिर आपको पानी चाहिए, चाहे आप एसी में बैठे हैं, चाहे आप गर्मी में बैठे हैं।
जी। हम्म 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 जी। बहुत ज़्यादा प्यास लगना।
बहुत, हाँ, बहुत ज़्यादा प्यास लगना। उसके बाद आप देखिए कि आप क्या आपका मील पैटर्न है, कि आप खा रहे हैं इसके बावजूद आपको वीकनेस है।
हम्म हम्म
तो और एक अपना जेनेटिक्स में जाके देखिए कि आपके किसी पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को कोई शुगर या थायराइड की प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि तो भी डायबिटीज़ होने के बहुत सारे चांसेस हैं।
जी। हम्म ओके, क्योंकि अगर जेनेटिक होगी तो भी डायबिटीज हो सकता है। ओके।
तो उसके लिए आप क्या कीजिए, अगर आपको ये सारे सिम्टम्स हैं या इसमें से कई मतलब कम से कम 2 से 3 सिम्टम्स हैं आपको।
जी। क्या करना है इसके लिए, इसके बारे में बात करेंगे Doctor रश्मि, लेकिन उससे पहले एक और कॉलर है हमारे साथ, नीलम बात करेंगी फोन लाइन पर। जी नीलम।
नमस्कार Doctor साहब।
नमस्कार जी।
जी
नमस्कार बेटे।
हम्म
बताइए।
Doctor साहब, मेरी उम्र 53 है, मुझको हाई ब्लड प्रेशर भी है और हाइपोथायराइड है,
ओके।
हम्म हम्म।
तो उसके लिए डाइट बताओगे? और 2 दिन पहले ना ब्रदर 57 ईयर है, तो उनका डायलिसिस भी हुआ है और उनको भी ब्लड प्रेशर हाई है, तो प्लीज़
ओके, आपके दोनों सवालों के जवाब देंगे लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद। So stay tuned and keep watching Pragya, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे।
अगर आप हार्ट पेशेंट हैं तो भी डायबिटीज़ होने के आपको चांसेस रह सकते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि कुछ बातों का इसमें आप ख्याल रखें। क्या डूज एंड डोंट्स हो सकते हैं अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं, इसके बारे में Doctor रश्मि के साथ बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ब्रेक में जाने से पहले शालिनी का सवाल था कि वो 53 इयर्स की हैं और उन्हें हाइपोथायराइड भी है, साथ साथ उनका हाई ब्लड प्रेशर रहता है और उनके ब्रदर हैं 57 इयर्स के जिन्हें डायलिसिस है और साथ साथ उनको भी हाई बीपी रहता है। क्या कर सकते हैं दोनों?
देखिए, जो हाइपोथायराइड और हाई बीपी है उनके लिए तो उनको है कि एक तो जितना भी सॉल्ट है अपने डाइट में वो काफ़ी कम करना चाहिए। प्रिजर्वेटिव फूड आइटम्स हैं वो कम लेना चाहिए।
जी
जो भी आप आइटम जैसे can food या बॉटल फूड ले रहे हैं उसमें देख लीजिए कितना प्रिजर्वेटिव है, कौन सा सोडियम है उसमें, वो उसका ध्यान रखना पड़ेगा।
जी।
और साथ ही साथ मैं कहूँगी कि बहुत तला हुआ स्पाइसी फूड ये सब ना ले, रिच फूड है, जंक फूड है, ये ना ले। और हाइपोथायराइड के लिए यही है कि बंद गोभी है, सोया सोया प्रोडक्ट्स है, अंडा है, वो ना लें।
जी।
इनके ब्रदर के लिए भी यही बातें मतलब है इम्पॉर्टेंट, बट जैसे इनका डायलिसिस हुआ हुआ है तो उनको सोडियम पोटेशियम दोनों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो जो भी लें उसका लेबल ज़रूर पढ़ ले कि इसमें कितना पोटेशियम है, कितना सोडियम है।
जी
एक तो नारियल पानी, नींबू ये सब ना लें क्योंकि इसमें बहुत अच्छी क्वांटिटी में पोटेशियम होता है।
जी।
दूसरा, डायलिसिस वाले पेशेंट के ऊपर Doctor के ऊपर डिपेंड करता है कि उन्होंने उनको कितने ग्राम प्रोटीन डाइट दी है।
जी।
कईयों को 20 होता है, कईयों को 40 होता है, कईयों को 60 ग्राम प्रोटीन होता है। उसी के हिसाब से हम प्रोटीन डाइट बता सकते हैं और कैलोरीज बता सकते हैं।
ओके, इसी के साथ हमारे साथ वीना बात करेंगी फोन लाइन पर। जी वीना।
नमस्ते ma'am.
Hello, good afternoon Veena ji, बताइए।
Hello, good afternoon. Actually ma'am मुझे हाइपर थायराइड है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि मुझे कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए और मतलब घरेलू एक्सरसाइज मुझे बताइए, मैं घर में कर सकूँ।
ओके ओके, घर में कौन सी एक्सरसाइजेस कर सकती है, बहुत अच्छा सवाल है वैसे इनका, और साथ साथ किस तरह की डाइट लें, इन्हें हाइपरथायराइड है।
एक तो देखिए वॉक जो सबसे ज़रूरी है हाई बीपी के लिए भी, हाइपोथायराइड के लिए भी, डायबिटीज़ के लिए भी।
जी
और वॉक हम आराम से घर में भी कर सकते हैं क्योंकि आजकल बहुत गर्मी है, सुबह भी बहुत जल्दी आपकी रोशनी हो जाती है, साथ में गर्मी भी, और शाम को भी 7-8 बजे से पहले गर्म रहता ही है।
एग्जैक्टली। हम्म हम्म
तो घर पे वॉक करें और घर में जो नॉर्मल हमारी एक्टिविटीज़ है डे टू डे, डस्टिंग है, कपड़े प्रेस करना है, कपड़े फोल्ड करना है, पोछा है, झाड़ू लगाना है, ये आपकी घरेलू एक्सरसाइज है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म जी
इससे क्या होगा, आपकी पूरी बॉडी में एक नॉर्मल सर्कुलेशन रहेगा और बॉडी का आपका ट्रिम डाउन, मतलब जो वेट है ट्रिम डाउन होगा सब तरफ से, एक पर्टिकुलर पोर्शन से नहीं, सब तरह से।
जी। ओके।
तो घरेलू एक्सरसाइज ये जो नॉर्मल हमारे हाउस होल्ड वर्क्स हैं वो ही है।
ओके ओके, अभी हमसे एक और कॉलर बात करेंगे, मिसेस राज हमारे साथ बात करेंगी। जी Mrs Raj,
Good afternoon Namrata ji and Rashmi ji.
Good afternoon.
good afternoon.
जी, मेरे दो सवाल हैं, प्लीज़ दोनों का जवाब ज़रूर दीजिएगा।
जी
जी, मैं एक तो मुझमें क्या B12 की कमी है, वो किसमें मैं पूरी कर सकती हूँ?
हाँ।
और दूसरा सवाल ये है कि मुझे ऑर्थराइटिस है, तो मेरा वेट भी ज़्यादा है, मैं चल फिर नहीं पाती। और दूसरा क्या मैं छाछ और दही का इंटेक कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती?
ओके, छाछ और दही का इंटेक कर सकती हैं कि नहीं, साथ साथ विटामिन B12 की कमी है शरीर में, उसे कैसे पूरा करें, और आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है।
देखिए, विटामिन डी के लिए, B12 के लिए ग्रीन वेजिटेबल ज़रूरी है, साथ में आपके जैसे ये ड्राई फ्रूट्स हैं वो fruits and yellow and red vegetables, ये आपका B12 पूरा कर देगा।
ji. ओके।
और जैसे उन्होंने बोला कि दही और छाछ, वैसे कहा जाता है कि आर्थराइटिस पेशेंट को लस्सी वगैरह ना लें क्योंकि उनके घुटनों में दर्द होता है, बट अगर आप फ्रेश दही की ले रहे हैं, बिना बर्फ़ के ले रहे हैं, तो वो आपको नुकसान नहीं करेगा, पर दिन में, रात में नहीं।
जी। जी।
और उसके बाद वही जैसे कि फ्रूट्स ना लें क्योंकि खरबूजा, तरबूज, आम का सीज़न है, लस्सी के साथ ये ना लें क्योंकि तब नुकसान करेगा ये।
हम्म। जी। ओके।
और आर्थराइटिस है इनको तो इनको वही milk and milk products, calcium rich food लेने हैं जो इनके लिए बहुत ज़रूरी हैं।
जी। ओके, अभी हमारे साथ फोन लाइन पर मंजू बात करेंगी। जी मंजू जी।
हाँ जी, मेरे ऐसा है कि जो भी खाना लेती हूँ तो हजम नहीं होता, वो काफ़ी टाइम तक पता लगता रहता है कि मेरी 63 है।
जी। ओके। एज कितनी है आपकी मंजू जी? 63 इयर्स की हैं। I believe इन्हें अभी इस उम्र में हल्का खाना लेना चाहिए। कुछ भी खाती हैं तो उन्होंने कहा कि इन्हें डाइजेस्ट नहीं होता।
हाँ जी, क्योंकि इस एज में क्या होता है कि हमारे जो बॉडी के जूसेस है, गैस्ट्रिक जूसेस हैं, सलाइवा है, काफ़ी कम सिक्रीट करने लग जाते हैं और हमारी एक्टिविटी भी कम हो जाती है।
हम्म। जी।
तो हम जो भी खाते हैं वो बहुत डिले डाइजेशन होता है, पचता नहीं है। तो इनको वो ये कि स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स हैं वो सब लेने चाहिए।
हम्म। हम्म।
जैसे हल्की सब्जियां हैं, हल्की दाल है, रोटी अगर 2 खाती हैं तो एक कर दें, उसके बाद 2 घंटे बाद कुछ लिक्विड ले लें, जैसे लस्सी ले सकती है, नींबू पानी है, नारियल पानी है, फ्रेश जूस है, पन्ना है, फ्रूट्स है, मतलब थोड़े थोड़े गैप में ही खाएं और हैवी चीज़ें ना खाएं, स्पेशली रात को भी।
हम्म। थोड़े थोड़े गैप्स पे कुछ ना कुछ खाती रहें। हाँ।
जैसे आपके साबुत दालें हैं और जैसे सब्जी फाइबर रिच वाली सब्जी है वो ना लें, क्योंकि वो नुकसान करेगा।
ओके।
और रात को कोशिश करें रोटी ना ही लें, खिचड़ी ले लें, दलिया ले लें, इडली ले लें, दाल चावल ले लें, दही चावल ले लें।
ओके। ओके, तो स्मॉल फ्रिक्वेंट मील्स आपके लिए अच्छे रहेंगे और साथ साथ आपको हैवी खाना नहीं खाना है। अभी हम बात करेंगे इंदू जी के साथ फोन लाइन पर। जी इंदू।
हाँ जी,
हेलो।
हेलो, हाँ नमस्कार जी।
जी इंदू जी, वेरी गुड आफ्टरनून। क्या पूछेंगी आप?
मैम Doctor साहब मेरे ना दोनों दोनों घुटनों में,
जी, आपसे रिक्वेस्ट है अपने टीवी सेट का वॉल्यूम प्लीज स्लो कर दीजिए, उसके बाद बताइए क्या सवाल है आपका। हेलो।
हाँ
जी इंदू जी,
एक पैर दोनों सुन्न हो जाते हैं। हाँ जी, दोनों पैर सुन्न हो जाते हैं और मेरे दोनों घुटने जो सूजे हुए हैं। और एज मेरी 62 है।
एज कितनी है आपकी इंदू जी? 52 इयर्स की। आपके सवालों के जवाब देंगे लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद, तो कहीं मत जाइए, देखते रहिए कॉल फॉर केयर।
कई बार बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जिन्हें हम अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव ना करने की वजह से पैदा कर देते हैं या बुलावा दे देते हैं। डायबिटीज़ भी उन्हीं में से एक है जिनमें कि हमारा लाइफस्टाइल में जब कुछ एक चेंजेस आते हैं, हम ठीक तरीके से प्रॉपरली अपने डेली रूटीन में फंक्शंस नहीं करते हैं, तो डायबिटीज़ जो है वो बढ़ जाता है। कैसे आप अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल में ला सकते हैं या फिर अपने शुगर लेवल को इसमें कंट्रोल में ला सकते हैं, इसके बारे में Doctor रश्मि के साथ बात करेंगे और किन प्रिकॉशंस को आपको फॉलो करना चाहिए इसके बारे में भी। लेकिन ब्रेक में जाने से पहले इंदू ने हमसे सवाल किया था कि उन्हें घुटनों में दर्द रहता है, साथ साथ उनके दोनों पैर सुन्न हो जाते हैं, क्या कर सकती हैं वो?
देखिए, उनको एक तो अपना ना किडनी फंक्शन टेस्ट कराना चाहिए और एक यूरिक एसिड, क्योंकि उससे पता चल जाएगा कि यूरिक एसिड और किडनी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है।
जी। हम्म।
और घुटनों में दर्द है, इसका मतलब उनकी बॉडी में कैल्शियम की कमी है, तो कैल्शियम सप्लीमेंट ले और उसके बाद ही इनका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है।
हम्म। जी। जी। ओके, इसके बाद कुछ एक एसएमएस के बारे में बात करना चाहूंगी। सबसे पहले एसएमएस हमारे पास है, इनफैक्ट बहुत सारे एसएमएस इस बारे में हैं। पहला मीनाक्षी का है कि ये ओवरवेट है, क्या कर सकती हैं फिट रहने के लिए और वजन को कम करने के लिए?
एक तो देखिए low calorie diet, low fat, low sugar और फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाएं।
hmm. हम्म। हम्म।
और अपने डाइट में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट ब्रान हो गया, आपके मल्टीग्रेन हो गया है, स्प्राउट्स हो गए हैं, ये सब इंक्लूड करें,
हम्म। हम्म। ओके, नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, ये भी ओवरवेट है, इन्हें स्लिप डिस्क का भी प्रॉब्लम है, क्या कर सकती हैं?
यही चीज़ें फॉलो करें और फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाएं अपनी।
ओके ओके, नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है किरण का, और इनका एसएमएस कोटा से हमें आया है। इनको अपना स्टमक कम करना है, क्या कर सकती हैं? 17 इयर्स की हैं।
देखिए, इसके लिए इनको एब्डोमिनल एक्सरसाइज करनी बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
एरोबिक्स ज्वाइन कर सकती हैं या किसी अच्छे जिम में जाके जो एब्डोमिनल एक्सरसाइज है वो करेंगी तभी इनका स्टमक पोर्शन में वेट कम होगा।
हम्म। हम्म। ओके, नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, इन्होंने लिखा कि फ्रूट्स बहुत खाती हैं, सैलड बहुत खाती हैं, रेगुलरली हेल्दी मील्स लेती हैं या फिर समटाइम्स बाहर खाना खा लेती हैं कभी कभी। एज इनकी 29 ईयर्स है, वजन इनका 64 kgs है, थोड़ी सी फैट है, क्या कर सकती हैं?
बस अपनी फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा दें और रात को रोटी ना लें और अगर चीनी या बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ ले रहे हैं उसको रिड्यूस करें।
हम्म। हम्म। ओके, नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, 28 इयर्स की हैं ये, इनका ब्रेस्ट साइज बहुत बड़ा है, क्या कर सकती हैं उसे रिड्यूस करने के लिए और टाइटन अप करने के लिए?
उसके लिए भी फिजिकल एक्सरसाइज पर्टिकुलर पोर्शन की वो आपको कोई जिम इंस्ट्रक्टर ही बता पाएगा।
हम्म। ओके, अभी रेखा हमसे बात करेंगे फोन लाइन पर। जी रेखा, हेलो।
Hello hello.
जी रेखा, वेरी गुड आफ्टरनून, क्या पूछेंगे आप?
Ji, this side ma'am, very good afternoon ma'am.
जी गुड आफ्टरनून, बताइए।
Ma'am, मैं 32 इयर्स की हूँ, मुझे हाइपरथायराइड की प्रॉब्लम है और बेबी होने के बाद मेरा वेट काफ़ी बढ़ गया था।
हम्म।
I am almost 20 kilos overweight. तो मैं अपना wait कैसे रिड्यूस कर सकती हूँ?
ओके, 20 kgs ओवरवेट हैं आप। ओके, हाइट कितनी है आपकी?
5'2.5।
5'2.5 इनकी हाइट है, 20 kgs इन्होंने कहा कि ओवरवेट है, 32 इयर्स की, आफ्टर डिलीवरी इनका वजन बढ़ गया है, हाइपोथायराइड है इन्हें साथ साथ।
देखिए, एक तो इनको अपना पूरा जो डाइटरी पैटर्न है ये चेंज करना पड़ेगा टाइम पे खाना पड़ेगा, liquid intake, small frequent meal intake, junk food एकदम नहीं, एरेटेड ड्रिंक्स एकदम नहीं, शुगर की क्वांटिटी 1 से 2 चम्मच, ऑयली चीज़ें नहीं, और साथ में फिजिकल एक्टिविटी वो ज़रूर बढ़ाएं।
हम्म। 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 हम्म।
फिज़िकल एक्टिविटी बढ़ाएंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। मिल्क इनको डबल टोन लेना चाहिए, फुल क्रीम नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इनकी बॉडी में इस टाइम कैल्शियम की भी ज़रूरत होगी।
जी। जी।
गुड अमाउंट्स ऑफ में फ्रूट्स और वेजिटेबल है। हाँ, जैसे आजकल आम का सीज़न है, आम एकदम ना लें क्योंकि आम भी वजन बढ़ाता है।
हम्म। ओके।
और रात को 8 बजे के बाद अगर खाना खा रही हैं तो कोई भी सीरियल ना लें, मतलब जैसे चावल नहीं, रोटी नहीं, ब्रेड नहीं, पास्ता नहीं, नूडल्स नहीं, ये सब ना लें।
हम्म। हम्म।
और अपनी जितनी फिजिकल एक्टिविटी एक्सरसाइज करेंगी इनका वेट कम होगा।
हम्म। ओके, अभी हमारे साथ फोन लाइन पर रुचि बात करेंगी। जी रुचि, लगता है रुचि के साथ हमारा संपर्क टूट गया है। क्या प्रिकॉशंस ली जा सकती हैं, किन सावधानियों को बरता जा सकता है, या फिर क्या डूज एंड don't हो सकते हैं उन लोगों के लिए जिन्हें डायबिटीज है?
देखिए, एक तो उनको अपना जो पूरा लाइफ, क्योंकि देखिए it's not a disease, it's a disorder, तो ये आपका कभी भी ठीक नहीं होगा, बट आप इसको कंट्रोल में कर सकते हैं।
एग्जैक्टली। हम्म।
लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी आपको, डाइटरी हैबिट्स चेंज करने पड़ेंगे, यानी टाइम पे खाना होगा और टाइम पे फिजिकल एक्टिविटी, ये नहीं कि जब मन किया खा लो।
हम्म। हम्म। हम्म।
3 लार्ज मील्स और 2 स्मॉल मील्स लेना ज़रूरी है।
हम्म।
शुगर को नो, एरेटेड ड्रिंक्स को नो, कोल्ड ड्रिंक्स है आपकी, जंक फूड है टोटली नो।
हम्म।
जैसे आलू है, बहुत आपका सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, जैसे चावल का मार निकाल के खाने की ज़रूरत है।
हम्म। जी।
और रफेज अपनी डाइट में बढ़ानी चाहिए, जैसे सैलेड के फॉर्म में, मल्टीग्रेन ब्रेड्स है, ओट्स हैं, आटे में भी ब्रान मिलाकर, और चाय भी फीकी लें, ये नहीं कि जब मन किया ले ले।
हम्म। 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 हम्म।
दूध भी डबल टोन लें अगर दूध पी रही हैं, दही नॉर्मल टोन या फुल क्रीम का ले सकती हैं।
जी।
और फिज़िकल एक्टिविटी वो ज़्यादा से, और पॉजिटिव थिंकिंग करिए।
ज़्यादा से ज़्यादा रखनी है।
देखिए, बहुत लोगों को लगता है कि हमें इतनी कम एज में शुगर हो गई है, अब क्या होगा।
हम्म।
ऐसा नहीं, अगर आप नेगेटिव सोचेंगे तो आपका बॉडी भी वैसे ही रिएक्ट करेगी। तो आपको पॉजिटिव सोचना है, जस्ट टेक it कि ये एक डिसऑर्डर है जो अगर आप थोड़ा बहुत अपनी lifestyle modification, dietary modification change कर देंगे, टाइम पे खाएंगे, टाइम पर फिजिकल एक्टिविटी करेंगे, टाइम पे सोएंगे, फ्रेश एयर लेंगे, तो आपका ये डिसऑर्डर हमेशा कंट्रोल में रहेगा और आपको कभी पता ही नहीं चलेगा कि आपको शुगर है।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म। एग्जैक्टली, बहुत अच्छी advise दी Doctor रश्मि ने। अभी बात करेंगे अविनाश के साथ फोन लाइन पर। जी अविनाश जी।
नमस्कार जी मैम।
नमस्कार, बताइए।
मैम मैंने अपने फादर के बारे में पूछना है जिनकी एज 58 है और उनकी शुगर आती है जब वो खाना खाते हैं तो 250, 250 और खाली पेट आती है 229।
हम्म। जी।
क्या इस शुगर मानी जाएगी?
ओके, शुगर को कंट्रोल करने के लिए क्या कर सकते हैं इनके फादर 60 इयर्स के?
देखिए, एक तो जैसे फिजिशियन के पास जाएं, वो बताएंगे कि इनको कौन सी मेडिसिन लेनी है। कई बार क्या होता है कि कोई मेडिसिन किसी को सूट करती है, कोई मेडिसिन किसी को सूट करती है।
हम्म। जी।
ये हर बॉडी का जेनेटिक टाइप अलग है, फिजिकल एक्टिविटी अलग है, और Doctor ही बताएंगे कितनी कैलोरीज डाइट लेनी है।
हम्म। हम्म।
कईयों को सिर्फ 1400 प्रिस्क्राइब होती है, कईयों को 1200, कईयों को 15 से 16, कईयों को 1800 calories, depending on the height, weight and the sugar levels.
हम्म। hmm. जी।
उसके हिसाब से हम बता सकते हैं कि लंच में कितनी क्वान्टिटी, जैसे लंच के बाद कह रहे हैं, क्योंकि अगर मेडिसिन का प्रॉपर इंटेक है, कैलोरीज का प्रॉपर इंटेक है, क्योंकि शुगर में हमेशा हमें कैलोरीज का इंटेक देखना पड़ता है, जिसमें बैलेंस फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट होना चाहिए।
हम्म। जी।
जैसे 60% कार्बोहाइड्रेट, 15 से 20% प्रोटीन एंड 15 से 20% फैट इंटेक।
ओके।
अगर ये हमारा नॉर्मल चीज़ इसमें है, नॉर्मल लेवल में है, तो आपका शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगा। तो ये आपको प्रॉपर Doctor ही बताएंगे कितनी कैलोरीज है, फिर हम उस हिसाब से बता सकते हैं कि अगर आपकी 1600 कैलोरीज हैं तो आपको लंच डिनर में क्या क्या कितनी क्वांटिटी में लेना है।
ओके। एग्जैक्टली। आपने बताया कि डायबिटीज़ को, यानी कि डायबिटीज़ में शुगर को कंट्रोल करने के लिए क्या किया जा सकता है, क्या डूज एंड डोंट्स हो सकते हैं लोगों के लिए। इसके लिए आपका शुक्रिया Doctor Rashmi.
You are welcome.